हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Pharma MCQ में। आज की इस वीडियो में analytical chemistry जो होता है, एनालिसिस जो है ना आपके, उसके कुछ क्वेश्चंस इस वीडियो में हम मैं आपके लिए लेके आई हूँ। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाली वीडियोज़ होती हैं नोटिफिकेशन आप लोग को मिल सके। ओके, देखिए question number of waves passing a point per second. Okay, तो इसे क्या बोलते हैं? Power, wave number, wave length या फ्रीक्वेंसी। ठीक है, number of wave passing a point per second पूछा आपसे, तो ये आपका क्या होता है? फ्रीक्वेंसी बोलते हैं इसको। ओके, ऑप्शन जो है इसका हो जाएगा डी, फ्रीक्वेंसी राइट हो जाएगा। देखिए फ्रीक्वेंसी क्या है? Number of wave per unit time जो है आपका फ्रीक्वेंसी होता है, और वेव नंबर जो है, वेव नंबर होता है number of wave per unit length. ठीक है, ये होता है वेव नंबर, और वेव लेंथ होता है लेंथ ऑफ वन वेव। ठीक है, तो जो वेव नंबर होता है ये होता है reciprocal of wave length. Okay, one by wave wave length lambda होता है, तो ये आपका होता है wave number. Okay, reciprocal of wave length. तो इनके ऊपर भी ना कई बार क्वेश्चन बनते हैं। Next of the following indicator is used in complexometric titration में कौन सा इंडिकेटर यूज करते हैं ये बताना है। Methyl orange, crystal violet, murexide या इओसिन। ठीक है, तो कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन के लिए इंडिकेटर होता है ऑप्शन सी म्यूरिक्साइड होता है। ओके, बाकी जो आपके इस ऑप्शन में दिया मिथाइल ऑरेंज जो है ये एक्वस टाइट्रेशन के लिए यूज करते हैं, crystal violet non aqueous titration के लिए, इओसिन जो होता है प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन के लिए यूज करते हैं। ने और जो इसमें जो कॉम्प्लेक्सोमेट्री के लिए आपका म्यूरिक्साइड हो गया और सोलोक्रोम ब्लैक हो गया। Next nephelometer is use to determine. ठीक है, तो नेफ्लोमीटर को किसके लिए यूज करते हैं? देखिए ऑप्शन देखिए, concentration of nephron in kidney. ठीक है, तो इसके लिए तो नहीं होगा। Number of nephron in kidney तो ये भी नहीं होगा। Concentration of disperse phase of suspension या concentration of radiation of substance. ठीक है, तो नेफ्लोमीटर जो होता है ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, concentration of disperse phase of a suspension. Okay, option C हो जाएगा। Next correct energy value order बताना है आपने। ठीक है, क्या पूछा? एनर्जी वैल्यू ऑर्डर पूछा electronic transition in UV. Okay, तो बताइए एनर्जी वैल्यू ऑर्डर क्या होता है, ये आपको दिया हुआ है। ठीक है, तो देखिए सबसे ज़्यादा एनर्जी जो होती है sigma bond, sigma sigma star जो है उसके लिए सबसे ज़्यादा एनर्जी लगेगी। ठीक है, तो सिग्मा सिग्मा स्टार आपको तीन ऑप्शन में दिए हैं। ठीक है, उसके बाद आपका आएगा एन सिग्मा स्टार, ठीक है, और उसके बाद पाई पाई स्टार, फिर एन पाई स्टार। ठीक है, तो सबसे ये आपका जो एनर्जी ऑर्डर है ये ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, ये वाला। ओके, ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है identify the suitable indicator for the titration of bromide and iodide by Fajans method. Fajans method में जो कौन सा इंडिकेटर यूज होता है वो बताना है। देखिए इओसिन, जेंशन वॉयलेट, फिनोफ्थलीन या म्यूरिक्साइड। ओके, तो इसमें है जो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, इओसिन यूज होगा। नेक्स्ट है identify the chemical shift range of methoxy group. ठीक है, तो मिथॉक्सी ग्रुप का केमिकल शिफ्ट रेंज बताना है, तो इसके ऑप्शंस आप लोग देख लीजिए। तो इसका आंसर हो जाएगा जो है ये ऑप्शन जो है इसका बी हो जाएगा 3.3 टू 3.8। ओके, नेक्स्ट है benzene belong to which type of following solvent. तो बेंजीन जो है कौन से टाइप का सोलवेंट है, प्रोटोफिलिक सोलवेंट है, ए प्रोटिक है, प्रोटोजेनिक या एम्फीप्रोटिक। ठीक है, तो बेंजीन जो होता है आपका ये आता है ए प्रोटिक सोलवेंट में आता है, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। ओके, और देखिए जो ए प्रोटिक सोलवेंट है ये क्या होता है, न्यूट्रल होते हैं, केमिकल इनर्ट होते हैं। ठीक है, तो इनमें बेंजीन आ जाएगा और आपका क्लोरोफॉर्म आता है। नेक्स्ट है the region of electromagnetic spectrum below 200 nanometre is known as ultraviolet, sorry vacuum, ultraviolet for UV region, UV region या माइक्रोवेव रीजन। ठीक है, तो बिलो 200 नैनोमीटर आपका हो जाता है कौन सा, वैक्यूम अल्ट्रावायलेट हो जाएगा, वैक्यूम यूवी रीजन हो जाएगा। नेक्स्ट है in Kjeldahl method for determination of nitrogen in organic compound, nitrogen in in an organic compound is converted quantitatively to which of the following. ठीक है, देखिए जिल्डाल मेथड किसके लिए होता है, नाइट्रोजन के डिटर्मिनेशन के लिए होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो इसमें जो नाइट्रोजन होता है ऑर्गेनिक कंपाउंड में उसको कन्वर्ट करते हैं किसमें, अमोनिया, अमीन, साइनाइड या ऑल। तो ये आंसर हो जाएगा option A ammonia. Okay, next है anion exchangers in ion exchange chromatography. Ion exchange chromatography जो होता है उसमें आप के जो अगर आपने पढ़ा है इसके बारे में तो उसमें कटायन एक्सचेंजर्स, अनायन एक्सचेंजर्स पढ़ते हैं ना। तो जो अनायन एक्सचेंजर्स जो है उसमें देखिए anion exchangers in ion exchange chromatography equipment contain, तो इसमें क्या होता है ऑप्शन देख लीजिए। तो देखिए इसमें होता है polymeric cation and mobile anion होता है। ओके, नेक्स्ट है question identify the chromatography technique where principle of separation is partition. ठीक है, तो पार्टीशन जो है सेपरेशन, प्रिंसिपल ऑफ सेपरेशन जो पार्टीशन है वो कौन सी टेक्निक में होता है। देखिए column chromatography, paper chromatography, gas solid chromatography या थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी। तो पार्टीशन होता है किसमें, पेपर क्रोमेटोग्राफी में, ऑप्शन टू राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है following are characteristics of a primary standard substance except. तो प्राइमरी स्टैंडर्ड्स के करैक्टरिस्टिक्स कौन कौन से होते हैं, देखिए लो इक्विवेलेंट वेट, तो देखिए पहला ही जो एक्सेप्ट पूछा है ना जो नहीं है वो बताना, तो इक्विवेलेंट वेट लो नहीं हाई होना चाहिए, तो ऑप्शन जो है आपका वन ही राइट हो गया। बाकी stability, low hygroscopicity and high purity, ये बिल्कुल सही है, तो आपका आंसर हो गया ऑप्शन वन। ओके, देखिए प्राइमरी स्टैंडर्ड्स के फीचर्स कौन कौन से हैं, देखिए हाई प्योरिटी होनी चाहिए, स्टेबिलिटी होनी चाहिए, मतलब कि low reactivity, low hygroscopicity to minimise weight change due to humidity. Okay, और इक्विवेलेंट वेट हाई होना चाहिए टू मिनिमाइज वेइंग एरर और non toxicity and ready and cheap availability. Okay, next है pressed pellet technique for sample preparation in IR. जो आईआर में जो सैंपल प्रेपरेशन के लिए जो टेक्निक है प्रेस्ड पैलेट टेक्निक, तो इसमें किसका यूज है, इन्वॉल्व द यूज ऑफ, देखिए calcium carbonate, sodium bromide, potassium bromide and none. तो इसमें पोटाशियम ब्रोमाइड का यूज करते हैं, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है in UV spectroscopy sample cells किसके बने होते हैं, देखिए मेटल, पॉलीस्टायरीन, स्टेनलेस स्टील या क्वार्ट्ज। देखिए क्वार्ट्ज जो है ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, क्वार्ट्ज या फ्यूज्ड सिलिका के बने होते हैं। ओके, नेक्स्ट है commonly used source of light in UV spectrophotometer is. तो कॉमनली यूज्ड जो है सोर्स ऑफ लाइट पूछा है, देखिए hydrogen discharge lamp, tungsten lamp, mercury arc के ड्यूटीरियम लैंप, तो ये हो जाएगा option D deuterium lamp. Next है for detection of spot of amino acid on a paper chromatogram most widely used method कौन सा है? UV light, spray with ceric sulphate, spray with ninhydrin, use of radio isotope technique. तो अमीनो एसिड के लिए निनहाइड्रिन यूज करेंगे, option C spray with ninhydrin. Next है quantitative TLC can better be performed by which one of the following. ठीक है, तो ये देख लीजिए इसके ऑप्शंस, तो ये हो जाएगा एचपीटीएलसी हो जाएगा, high performance thin layer chromatography, option B. Next है which of the following method use to determine the nitrogen. तो नाइट्रोजन की डिटर्मिनेशन के लिए मेथड अभी हमने देखा था कौन सा है, Rast method, oxygen flask combustion method, Kjeldahl method है, cryoscopic method. Answer is option C Kjeldahl method होता है। Next permanent red colour obtained at the end of the titration of Volhard method. Volhard method की बात हो रही है, उसमें जो है परमानेंट रेड कलर ऑब्टेन होता है एंड पॉइंट पे, ठीक है, तो is due to the formation, किसकी फॉर्मेशन की वजह से होता है? देखिए ammonium thiocyanate, ammonium chromate, silver chromate या फेरिक थायोसाइनेट, तो ये होता है ऑप्शन डी फेरिक थायोसाइनेट जो होता है ना उसकी वजह से होता है। नेक्स्ट है commonly use detector in UV spectrophotometer में जो कॉमनली यूज डिटेक्टर है वो बताना है। देखिए thermocouple, photo multiplier, bolometer, none, तो ये होता है photo multiplier, okay option two. Next है xenon arc lamp is source of, तो जीनोन आर्क लैंप जो है किसका सोर्स है, ऑप्शन देखिए, तो ये है आपका ऑप्शन ए स्पेक्ट्रोफ्लोरीमीटर का सोर्स होता है। नेक्स्ट है what is the SI unit of wave number. Wave number मैंने आपको बताया रेसिप्रोकल ऑफ वेव लेंथ, मतलब कि वन बाय लैम्डा है ना, तो वेव लेंथ को किस में मेजर करते हैं, मीटर सेंटीमीटर है ना, तो आपकी इसकी जो एसआई यूनिट है वो क्या हो जाएगी, वेव नंबर की मीटर इनवर्स हो जाएगा आपका ऑप्शन जो है बी हो जाएगा, ओके मीटर इनवर्स। नेक्स्ट है आ, इसमें लिखा हुआ है देखिए wave number is the reciprocal of wavelength of a wave, it is defined as number of wave per unit length. Okay, since the unit of wavelength is metre, the unit of wave number is inverse of metre. Okay, next है in HPLC valve that control the solvent and back flow. ठीक है, तो ये वॉल्व कौन सा होता है आपका, ऑप्शन टू हो जाएगा, चेक वॉल्व होता है। ओके, नेक्स्ट है आपको देखिए मैच टाइप का क्वेश्चन है। देखिए एग्जामिनर को अगर आपका पेपर जो है टफ करना होता है तो हमेशा इस टाइप के ही क्वेश्चन देते हैं, ज़्यादातर ना ये मैच टाइप के क्वेश्चन आते हैं। देखिए match the following term use for explanation. देखिए रेड शिफ्ट पूछा है क्या होता है, ऑक्सोक्रोम, क्रोमोफोर या ब्लू शिफ्ट। सबसे अच्छे से देखिए आपको इसमें से कौन सा आता है। देखिए अगर आपने पढ़ा है जो ये यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी में आप स्टार्टिंग में पढ़ते हैं बैथोक्रोमिक शिफ्ट जो होती है ना, बैथोक्रोमिक शिफ्ट, जिसको रेड शिफ्ट भी बोलते हैं ना, तो उसमें क्या होता है, increase in the wavelength of absorption, ठीक है। तो आ, जो आपका पी का है टू हो जाएगा। अब देखिए पी का टू कौन से ऑप्शंस में है, तो आप देखिए दो ऑप्शंस पे आ गए, क्योंकि ऑप्शन ए में और ऑप्शन जो है डी में ही पी का टू दिया है। अभी आपको ब्लू शिफ्ट शिफ्ट का अगर पता है कि ब्लू शिफ्ट में क्या होता है, decrease in wavelength of absorption, तो ये एस का फोर जो है आपको ऑप्शन डी में मिला हुआ है। तो देखिए आप दो से ही आपका आंसर निकल के आ गया। बाकी ऑक्सोक्रोम जो है वो आपका क्या हो जाएगा, अमीनो ग्रुप जो है ऑक्सोक्रोम हो जाएगा और क्रोमोफोर हो जाएगा कार्बोनाइल ग्रुप। ओके, जो क्रोमोफोर जो होते हैं कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ओके, और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए इसमें लिखा हुआ है बैथोक्रोमिक शिफ्ट को रेड शिफ्ट बोलते हैं। In this type the absorption maximum shift toward a longer wavelength. Okay, और हाई ये है हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट को ब्लू शिफ्ट बोलते हैं। इसमें क्या होता है, absorption maximum shift toward shorter wavelength. Okay, और जो हाइपरक्रोमिक शिफ्ट में क्या होता है, this type of shift increase intensity with increase of absorption, ठीक है, इसमें इंटेंसिटी इंक्रीज होती है और हाइपोक्रोमिक में क्या हो जाएगा, इंटेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट है most commonly used mulling agent in IR, तो देखिए कौन सा यूज करते हैं, आंसर हो जाएगा आपका न्यूजोल यूज करते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा जो मिनरल ऑयल होता है। नेक्स्ट है potentiometric analysis is possible to estimate drug that have, देखिए as a group only basic character oxidation reduction potential chromophore group, तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी हो जाएगा आपका oxidation reduction potential. Okay, next question है solvent not used in IR spectroscopy में कौन सा सॉल्वेंट यूज नहीं करते, तो देखिए इसमें वाटर यूज नहीं होता, बाकी क्लोरोफॉर्म, कार्बन टेट्राक्लोराइड और कार्बन डाइसल्फाइड यूज हो जाएंगे। Next wavelength source in NMR, जो स्पेक्ट्रोमीटर है इसमें वेवलेंथ सोर्स बताना है कौन सा होता है। देखिए इसमें जो वेवलेंथ सोर्स है रेडियो फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर यूज होता है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है mercury lamp is used as radiation source in which technique, तो मरकरी लैंप जो है ये किसमें यूज करते हैं, देखिए calorimetry, fluorimetry, UV visible spectroscopy या इंफ्रारेड, तो ऑप्शन डी हो जाएगा आपका इंफ्रारेड जो है आईआर में आपका रेडिएशन सोर्स होता है मरकरी लैंप। ओके, आईआर के सोर्स लिखे हुए हैं, देखिए इनकंडेसेंट लैंप होता है, नर्नेस्ट ग्लोवर, ग्लोबर सोर्स और मरकरी आर्क। नेक्स्ट है व्हाट इज न्यूजोल, न्यूजोल क्या होता है, देखिए अभी मैंने आपको बताया ये क्या होता है, मिनरल ऑयल होता है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है inert gas use in the ionization stage of mass spectrometry, तो इसमें कौन सा यूज करते हैं, इनर्ट गैस होता है, ऑप्शन डी मीथेन। नेक्स्ट है in Mohr method of precipitation titration which indicator use used, तो मोर्स मेथड में ऑप्शन बी हो जाएगा पोटाशियम क्रोमेट यूज करेंगे। नेक्स्ट है सिलिका जेल एच जो होता है इसमें कोई बाइंडर प्रेजेंट नहीं होता, ऑप्शन डी हो जाएगा सिलिका जेल एच जो होता है इसमें कोई बाइंडर नहीं होता, ठीक है।
ऑप्शन डी। नेक्स्ट है what is the selection rule for a molecule to become I R active in I R spectroscopy. तो मॉलिक्यूल जो है I R, I R, अ, जो है एक्टिव होने के लिए क्या होना चाहिए, डायपोल मोमेंट में चेंज होना चाहिए, must show change in dipole moment, option A. Next है यूनिट ऑफ केमिकल शिफ्ट के यूनिट होते हैं PPM, parts per million, option B. Next है principle of infrared spectra is based on, तो किस पे बेस्ड होता है ये, मॉलिक्यूलर वाइब्रेशंस पे, option B.
नेक्स्ट है which of the following statement is incorrect about Volhard method. ठीक है, वोलार्ड मेथड के बारे में कौन सा स्टेटमेंट इसमें से इनकरेक्ट है, रॉन्ग स्टेटमेंट है, वो आपने बताना है। ओके, ऑप्शंस में देखिए क्या दिया हुआ है, in Volhard method silver ion are titrated with thiocyanate in acidic medium. Next ferric ion act as indicator in Volhard method yielding reddish brown ferric thiocyanate. Next option है Volhard method is used to determine halides या Volhard method is direct titration. तो देखिए वोलार्ड मेथड जो है डायरेक्ट टाइट्रेशन में तो नहीं आता है ना, ये जो है बैक टाइट्रेशन होता है इसमें। तो आपका जो है इसमें इनकरेक्ट बताना था, जो आपको ऑप्शन डी ही इनकरेक्ट दिया हुआ है। ओके, ऑप्शन डी आपका हो जाएगा क्योंकि डायरेक्ट टाइट्रेशन नहीं होती, बैक टाइट्रेशन होती है इसमें। ओके, और बाकी के सारे ऑप्शन सही हैं। तो ध्यान रखना है कि वोलार्ड मेथड में जो सिल्वर आयन टाइट्रेट करते हैं थायोसाइनेट इन एस, इसमें मीडियम जो एसिडिक मीडियम होता है, और इसका इंडिकेटर जो पूछे अगर आप लोगों से तो फेरिक आयन जो है act as indicator in Volhard method. Okay, और ये किसके लिए होता है, डिटर्मिनेशन ऑफ हैलाइड्स के लिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which detector is used in gas chromatography for halogen containing compound specifically. ठीक है, हैलोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स के लिए कौन सा डिटेक्टर है गैस क्रोमेटोग्राफी का, ये बताना है। Catharometer, electron capture detector, flame ionization detector, thermal conductivity detector. तो ईसीडी होता है option B, electron capture detector. Okay, next है Karl Fischer titration is commonly used for determination of water, nitrogen, magnesium containing compound या प्रोटीन। ठीक है, तो कार्ल फिशर टाइट्रेशन है वाटर कंटेंट के डिटरमाइन करने के लिए यूज करते हैं, आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है maximum absorption is shifted to longer wavelength. तो अभी हमने किया था ना शिफ्ट के बारे में, बैथोक्रोमिक शिफ्ट सारा मैंने आपको बताया था। तो लॉन्गर वेवलेंथ के लिए हमने क्या पढ़ा था अभी, बैथोक्रोमिक शिफ्ट या जिसको क्या बोलते हैं रेड शिफ्ट भी बोल देते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है in polarography diffusion current is affected by Nernst equation, Elkovic equation, Henderson या ग्राम इक्वेशन। तो ये आपका ऑप्शन बी हो जाएगा Elkovic equation. Okay, next which one of the following is universal detector पूछा है, एचपीएलसी का यूनिवर्सल डिटेक्टर कौन सा है। देखिए PDA, photodiode array, UV, ELSD, evaporative light scattering detector या आरआई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिटेक्टर। जो आपका आंसर हो जाएगा option D universal detector HPLC का है RI refractive index detector. Next which of the following indicator is not used in non aqueous titration में कौन सा इंडिकेटर यूज नहीं करते ये बताना है। वन नेफ्थोल बेंजीन होता है नॉन एक्वस टाइट्रेशन में यूज। ओके, बाकी आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा डाइफिनाइल अमीन और क्विनल, क्विनाल्डिन रेड और क्रिस्टल वॉलेट भी यूज होते हैं, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ओके,
नेक्स्ट है gas chromatography technique can be used for, देखिए quantitative analysis only, qualitative analysis only, both या नन। तो ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बोथ। क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव दोनों ही एनालिसिस के लिए यूज करते हैं। नेक्स्ट है principle of separation in TLC. TLC में जो प्रिंसिपल ऑफ सेपरेशन है वो क्या है, एड्सॉर्प्शन, पार्टीशन, बोथ या नन। तो दोनों होता है टीएलसी में, ऑप्शन सी हो जाएगा both adsorption and partition. Okay, next है most commonly used adsorbent in column chromatography में जो मोस्ट कॉमनली यूज्ड एड्सॉर्बेंट है वो आपका होता है कौन सा, ऑप्शंस देखिए तो आ-, आपका जो मोस्ट कॉमनली यूज्ड एड्सॉर्बेंट होता है that is silica gel, option A. Next question है which one of the following is used detector in IR. IR spectroscopy जो पढ़ते हैं उसमें जो है डिटेक्टर कौन सा यूज होता है, फोटो मल्टीप्लायर, गोले सेल, बोथ है नन। तो गोले सेल यूज होता है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है Solochrome black indicator is used in which type titration. तो सोलोक्रोम ब्लैक जो है कौन से टाइप की टाइट्रेशन में यूज करते हैं, non aqueous, acid based titration, complexometric, gravimetry. तो ये अभी हमने देखा भी था कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक में यूज होता है ना, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है aprotic solvent has basic, acidic, no acidic और बेसिक, बोथ एसिडिक और बेसिक। तो ए प्रोटिक सोलवेंट होते हैं उनमें जो ना तो एसिडिक होते ना बेसिक होते, ऑप्शन सी न्यूट्रल होते हैं ये। जैसे इसके एग्जांपल देखे थे benzene and chloroform. Okay, next है in size exclusion chromatography of mixture of molecule which one is elute first. Okay, देखिए largest molecule, smallest, most polar या मोस्ट नॉन पोलर। तो इसमें जो लार्जेस्ट मॉलिक्यूल होते हैं वो सबसे पहले एल्यूट होते हैं, आंसर हो जाएगा option A. Okay, next question है जिसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। क्वेश्चन है in UV spectroscopy the sample cell are made up of metal, polystyrene, stainless steel या क्वार्ट्ज। इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.